राजधानी भोपाल की। तो राजा पटेरिया पर कांग्रेस अब दो धड़ों में बटी हुई नजर आ रही है। राजा पटेरिया के पक्ष में फिर नेता प्रतिपक्ष उतरे हैं। कहा है गोविंद सिंह ने नोटिस जारी किया है और कहा है एक शब्द को पकड़कर सियासत की जा रही है। बीजेपी सरकार ने तानाशाही तरीके से राजा पटेरिया को फंसाया है। तो ये कहते हुए एक वीडियो उन्होंने जारी किया है। वहीं पूर्व मंत्री सज्जन वर्मा ने भी नेता प्रतिपक्ष का समर्थन किया है। हम वो लोग नहीं जो अपने लोगों को मझधार में छोड़ दें, ऐसा कहना है पूर्व मंत्री सज्जन वर्मा का। तो देखिए इस बड़े मामले में अब कांग्रेस दो धड़ों में बटी हुई नजर आ रही है। राजा पटेरिया के पक्ष में नेता प्रतिपक्ष फिर उतरे हैं।
मोदी धर्म जाति भाषा के आधार पर बांट देगा दलितों को, वनवासी आदिवासियों को और अल्पसंख्यकों का भावी जीवन खतरे में है। संविधान यदि बचाना है तो मोदी की हत्या करने के लिए तत्पर रहो। हत्या इन the sense हराने का काम।
यार ऐसा है कि भाई हमारे साथी मित्र माननीय राजा पटेल जी ने कोई गलत बात नहीं की। उन्होंने कहा कि भाई मोदी की राजनीतिक रूप से जो परिस्थितियाँ संविधान समाप्त किया जा रहा है, अधिकार छीने जा रहे हैं, प्रजातंत्र का गला घोंटा जा रहा है, तो मोदी की राजनीतिक हत्या के सोच के, राजनीतिक हत्या ने कहा मोदी की हत्या करना चाहिए, इन द सेंस चुनाव हराओ। एक शब्द के साथ कुछ हमारे मीडिया के साथियों ने जो भारतीय जनता पार्टी से मिलकर अपनी दुकान चला रहे हैं, उन लोगों ने आधी बात कह के प्रदेश से देश की जनता को गुमराह किया।
गोविंद सिंह जी ने सिर्फ इस बात की तरफ इशारा किया है कि गलती से यदि किसी के मुख से कुछ निकल गया तो हम कांग्रेस पार्टी के लोग ऐसे नहीं हैं कि बीच मझधार में उसको छोड़ के चल दें। न्यायपालिका में प्रकरण चला गया है, न्यायपालिका पे हमें विश्वास है, गुण दोष के आधार पर न्यायपालिका सही निर्णय लेगी। तो हम उसमें के लोग नहीं कि मझधार में छोड़ दें, गलती आदमी से होती है।
वहीं इस मामले में बीजेपी प्रवक्ता का क्या कुछ कहना है, चलिए वो भी आपको सुनाते हैं।
देखिए, ये कांग्रेस पार्टी में किस प्रकार की दो फाड़ की स्थिति वो सबके सामने है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष कह रहे हैं कि मुझे खेद है और हमने शो कॉज नोटिस दिया, कमेटी समिति बनाई है। नेता प्रतिपक्ष कल से कह रहे हैं कि मैं तो राजा पटेरिया गांधीवादी, उनके समर्थन। ये कैसा गांधीवादी जो हत्या की बात करे वो भी देश के प्रधानमंत्री जी की। फिर चलो वो भी बात हो गई, पर आप जब पुलिस आपको कोर्ट में पेश करती तो आप मुस्कुराकर विक्ट्री का साइन बनाते हैं। किस चीज़ की विजय हुई थी आपकी? आपकी हिंसक भावना की, आपकी दुर्भावना की, आपकी अनेकता की, किसका विजय हुआ था? और यदि उसके बाद भी कांग्रेस में सज्जन सिंह वर्मा और डॉक्टर गोविंद सिंह जैसे लोग यदि राजा पटेरिया के किसी भी प्रकार के समर्थन में हैं, मनोबल से ही समर्थन देना वो भी नैतिक अपराध है जो कांग्रेस पार्टी के लोग करें, और इसीलिए आज कांग्रेस पार्टी देश प्रदेश में दुर्दशा की शिकार है।
और चलिए इस खबर पर अधिक बातचीत के लिए हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी जुड़ गए, उनसे बातचीत कर लेते हैं। मनोज जी, ये काफी महत्वपूर्ण और बड़ा मामला है और हमेशा से कांग्रेस पर आरोप लगते हैं कि वो दो धड़ों में बटी हुई नजर आती है और जो मामला सामने आ रहा है उसमें भी कुछ ऐसा ही लग रहा है, तो इस मामले में इतना कंफ्यूजन है क्यों आखिर?
देखिए, राजा पटेरिया उस दौर के मंत्री है जब दिग्विजय सिंह की सरकार रहा करती थी। उस दौरान गोविंद सिंह, डॉक्टर गोविंद सिंह भी मंत्री थे, सज्जन वर्मा भी मंत्री थे। जाहिर है कि संबंध पुराने हैं, उनके साथ काम किया है। लेकिन अब जब राजा पटेरिया का बयान सामने आया, जिस बयान को लेकर उन्होंने भी माफी मांगी, राजा पटेरिया ने भी माफी मांगी है, और लेकिन दूसरी तरफ कमलनाथ ये कह रहे हैं कि हम उस बयान से इत्तेफाक नहीं रखते हैं, हम गांधीवादी तरीके से चलने वाले लोग हैं और हम ये कहीं नहीं चाहते, बल्कि प्रधानमंत्री के जीवन की दीर्घायु की कामना करते हैं। दूसरी तरफ दो बड़े नेता उनके साथ खड़े नजर आ रहे हैं। जैसा कि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि मनोबल से ही सही, पर मनोबल बढ़ाने का काम कौन करेगा? उनके साथ बिताए हुए लोग हैं, बरसों साथ रहे हैं, कांग्रेस की राजनीति करते हैं, सभी उस दौर में मंत्री रहे, तो जाहिर सी बात है कि वो अपने नेता के साथ खड़े हैं। लेकिन साथ खड़े होने का मतलब ये भी नहीं है कि वो बयान से इत्तेफाक रखे। वो बयान जो है, बयान पर सवाल खड़े किए हैं गोविंद सिंह ने भी, सज्जन वर्मा ने भी, कि उसको सुनना चाहिए पूरे बयान को और उसका आशय ये नहीं निकालना चाहिए। लेकिन ये बात भी सच है कि राजा पटेरिया ने जो कहा, जिसके कारण उनकी गिरफ्तारी हुई, अभी वो जेल में है और हो चौदह दिन की रिमांड पर है, जेआर यानी जेल रिमांड पर है। तो अब आगे क्या होगा इसको लेकर जेल पर नज़र टिकी है कि आखिर क्या होगा, कोर्ट पर नज़र टिकी है। पर इतना ज़रूर है, इस पूरे मसले को लेकर एक बार फिर कांग्रेस दो फाड़ सी नज़र आ रही। क्या कांग्रेस में एकजुटता नहीं है या पीसी जो पीसीसी चीफ कमलनाथ कह रहे हैं उनके साथ लोग खड़े नजर नहीं आ रहे हैं, और दोनों बड़े वरिष्ठ नेता, एक तरफ विपक्ष की जिम्मेदारी निभाने वाले हैं, दूसरी पीसीसी चीफ है, तो क्या दोनों के बीच में ठीक नहीं चल रहा? तो हमें लगता है ये रणनीति का हिस्सा भी हो सकता है। पर इतना ज़रूर है कि इस बयान के आने के बाद भारतीय जनता पार्टी को मौका मिला और ऐसा लग रहा था इस बयान की अब बात यहीं थम जाएगी राजा पटेरिया की माफ़ी मांगने के बाद, लेकिन हमें लगता है जब तक वो जेल में रहेंगे, जेल से बाहर नहीं आते, इस पर सियासत गर्माती रहेगी और भारतीय जनता पार्टी को जब जब मौका मिलेगा वो हमलावर होती रहेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रगति चुनाव भी सामने है।
निश्चित ही मनोज जी, अब रणनीति तो इसमें आगे राजनीति तो देखने को मिलेगी ही, साथ ही अब क्या कुछ आगे होगा वो भी देखने की बात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातचीत के लिए। तो।